Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Hindi techniques में। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं इम्प्रूवमेंट के बारे में। यूपी बोर्ड इम्प्रूवमेंट और कंपार्टमेंट दोनों के बारे में बताएंगे, कैसे आपको आवेदन करना है, कब करना है दोस्तों, कितने सब्जेक्ट में दे पाएंगे आप एग्जाम, कितनी फीस होगी, कब होगा एग्जाम, कब आएगा रिजल्ट, कैसी होगी मार्कशीट। दोस्तों बहुत सारी चीजें इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे, क्योंकि हमने पहले जो इंप्रूवमेंट का या कंपार्टमेंट का वीडियो बनाया था उसमें बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे जिसमें काफी लोग बहुत ही ज्यादा परेशान नजर आते हैं। दोस्तों सारी कमेंट्स का रिप्लाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, लेकिन मैं इस वीडियो में आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये रेड सर्कल में जो बेल आइकन का बटन दिख रहा है इसको प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मैं कोई भी नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं लेकर चलता हूं आपको यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर आपको बताऊंगा मैं 10th class का, 12th class का, सभी के बारे में इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट की पूरी डिटेल्स। दोस्तों यहां पर आपको टाइप करना है upmsp.edu.in दोस्तों, और इसकी यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाती है। और यहां पर आपको दिखेगा टैब में वर्ष 2020 के हाई स्कूल compartment इंप्रूवमेंट एवं इंटरमीडिएट कंपार्टमेंट के आवेदन, यहां क्लिक करें। दोस्तों इस लाइन में जो लिखा है उसी से आप समझ गए होंगे, आपके एक सवाल का जवाब तो मिल ही गया होगा कि हाई स्कूल में कंपार्टमेंट और इंप्रूवमेंट दोनों होंगे और 12th class में सिर्फ कंपार्टमेंट होगा। दोस्तों तो इस चीज का सवाल आपको मिल चुका है कि 12th में इंप्रूवमेंट नहीं होगा, सिर्फ कंपार्टमेंट का एग्जाम होगा। दोस्तों तो आपको पता है ये 5 अगस्त से आवेदन स्टार्ट हुए थे और इसकी लास्ट डेट दोस्तों 20 अगस्त है। तो 20 अगस्त से पहले पहले, यानी आज 10 है, तो 20 से पहले पहले आपको इसके आवेदन कर देने हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों क्या कुछ कहती है इसके नोटिफिकेशन, वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं। यहाँ पर देखिए, विज्ञप्ति high school compartment improvement and intermediate compartment परीक्षा 2020। तो यहाँ पर एक पीडीएफ आपको मिल जाएगी जिसको आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ लेना है। लेकिन मोटी मोटी चीजें मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों कि इसका जो आवेदन है वो upmsp.edu.in website से होगा और स्कूल के द्वारा ये किया जाएगा। आपके जो प्रधानाध्यापक हैं या आपका जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो इसको अप्लाई करेगा, आपको कोई भी आवेदन नहीं करना है वेबसाइट पर जाकर। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए आपको क्या करना है, सिर्फ एक एप्लीकेशन लिखनी है और अपना जो आपका रिजल्ट आया है उसकी एक कॉपी आपको ले जाकर अपने प्रिंसिपल को देनी है। इसके अलावा आपको फीस जमा करनी है पर सब्जेक्ट दोस्तों 256 रुपये हाई स्कूल में और यहाँ देखिए 306 रुपये इंटर में दोस्तों। तो यहाँ पर आपको बता दें हम कि हाई स्कूल के अंदर दो सब्जेक्ट में अगर आप फेल होते हैं तो आप एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट दे सकते हैं। इसके अलावा आप इम्प्रूवमेंट भी सिर्फ एक सब्जेक्ट का दे पाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर इंटरमीडिएट की बात करते हैं तो यहाँ पर एक सब्जेक्ट का कंपार्टमेंट आप दे सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा आपको इम्प्रूवमेंट की जगह यहाँ पर नहीं मिलती है, इम्प्रूवमेंट आप यहाँ से नहीं दे सकते हैं। इसको आवेदन करने के लिए एक एप्लीकेशन में टाइप करना है आपको, या लिखना है हाथ से कि मैं इसी सब्जेक्ट में फेल हो चुका हूँ या हो चुकी हूँ, इतने नंबर आए हैं, मैं कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम देना चाहता हूँ या चाहती हूँ, या इम्प्रूवमेंट का एग्ज़ाम देना चाहता हूँ या चाहती हूँ। एप्लीकेशन एक प्रॉपर तरीके से लिख के उसके बाद अपना जो रिजल्ट है उसकी कॉपी लगाकर अपने प्रिंसिपल को फीस के साथ आपको जमा कर देनी है। वो आपका आवेदन कर देंगे इस वेबसाइट पर upmsp.edu.in पर 20 अगस्त से पहले पहले दोस्तों, रात को 12 बजे से पहले पहले। तो दोस्तों ये कुछ था यहाँ पर जो क्लियर करना था मुझे। दूसरी चीज़ ये कि दोस्तों मार्कशीट की बात करते हैं तो मार्कशीट पर आपका कंपार्टमेंट लिखा हुआ या इंप्रूवमेंट लिखा हुआ नहीं आएगा, मार्कशीट पे आपका सब कुछ क्लियर आएगा। तो इस बात से आप बेफिक्र रहेंगे, मार्कशीट पर आपके कंपार्टमेंट का स्टैंप तो नहीं लगेगा दोस्तों। तो यहाँ पर बहुत सारी सुविधा आपको मिल जाती है कंपार्टमेंट से। इसके अलावा दोस्तों एक और सवाल था सभी के मन में कि आखिर में कंपार्टमेंट और इम्प्रूवमेंट के एग्जाम कब होंगे दोस्तों। तो अभी इसका कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया है। जैसे ही कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट आता है मैं वीडियो के माध्यम से आपको अवगत करा दूंगा। तो दोस्तों मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे दोस्तों। अगला सवाल दोस्तों यहाँ पर आता है कि जो लोग एक सब्जेक्ट में फेल हैं वो क्या कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आपको बता दें जो एक सब्जेक्ट में फेल हाई स्कूल में होते हैं दोस्तों, तो उनको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उनको ऐसे ही पास कर दिया जाता है। अगर एक सब्जेक्ट में पूरी तरह से फेल हैं दोस्तों, इसके अलावा दूसरे सब्जेक्ट में उनके नंबर कम आए हैं तो उनको 20 नंबर का ग्रेस भी एडिशनल मिल सकता है एक सब्जेक्ट के अलावा दोस्तों। अब 12th की बात करते हैं तो अगर आप एक सब्जेक्ट में फेल हैं तो आपको compartment exam देना होगा। तो दोस्तों ये कुछ चीज़ें थी जो मुझे क्लियर करनी थी। अगर मैं इसको पूरी तरह से पढ़ के आपको PDF को बताता तो ये आधा घंटे की वीडियो बन जाती और उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, कोई भी इस वीडियो को नहीं देखता। जो मोटी मोटी चीज़ें थी वो मैंने आपको इसको बता दी हैं। इसके अलावा आप इस PDF को ओपन करके बहुत ही अच्छे से पढ़ सकते हैं, सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। ओके फ्रेंड्स, हमारा वीडियो सिर्फ यहीं तक, और ये छोटी सी वीडियो में आपको समझाना चाहता था यूपी बोर्ड इंप्रूवमेंट और कंपार्टमेंट के बारे में। इसके अलावा कोई भी सवाल आपका अगर रह गया है या मैं इसमें जवाब नहीं दे पाया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आइएगा, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।